हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने मोटरोला जी सिक्स्टी एंडुइड मॉयल फोन में आप जो है पैटन लोग को आप जो है डिसेबल कैसे कर सकते अपने फोन से ठीक है और यह पैटन लोग जो है डिसेबल करने के बाद के शीडिंग कैसे काम करेगी अज की स्वीडियो में आपको डिटेल में जांकारी देने वाला हूं तो चलिए यहां पर जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सब से पहले तो आपको अपने वाइल फोन में सैटिंग पेज ओपन करना है तो आपको नीचे की साहेट आना है और यहाँ पर आपको security का यह option देखने को मिलेगा security पर आपको जो है इसे select कर लेना है अब यहाँ पर security के इस page में आपको जो है नीचे screen lock का यह option मिलेगा screen lock पर आपको select करना है अब यहाँ पर आपको जो है जो भी आपने pattern lock यहाँ पर लगा रखा है नोन का, नोन के option पे select कीजिए, तो आपको यह चोट तर पे जो पन होगा, इसमें आप देख सकते हैं, लिखा हुआ है, ठीक है, कि यहाँ पर yes remove का यह option आपको tap करना है, तो आपका यह जो है, यहाँ पर screen lock के नीचे नोन लिखा हुआ जागा, यह आप देख सकते हैं, ठीक है, तो इस तरीके से आपके जो pattern lock setting है, यह आपकी disable हो जाती है, आपके Motorola G60 Android while phone से, ठीक है, अब यह setting जो disable होने के बाद, यह setting कैसे काम करती है, pattern lock की, ठीक है, यह मैं आपको दिखा देता हूँ, तो जब भी आप अपने mobile phone की screen को off करेंगे, फिर screen को on करेंगे, तो आपका mobile phone जो हो direct open हो जाता है, ठीक है, आपको कोई भी pattern lock लगा हुआ, दिखा ही नहीं देता है, आपके mobile phone पे, तो इस setting जो है, कुछ इस तरीके से काम करती है, pattern lock की disable करने के बाद, अब मैं आपको इस setting को जो है, डूंडने का एक तो आप इसे select करेंगे, तो आपका mobile phone आपको direct इस setting में आपको पहुचा देगा, ठीक है, screen lock की, इसे select करके आप जो next page में, आप जो है, नोन के बटन पर दबाके, आप जो है, अपने pattern lock को disable कर सकते, easily, तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका बता दे, इस setting को सर्च करके ढूंडने इसजाओाएफब से कीजड़ वि personally झाइब से कीजडने क्यो कर च तो विंद के लूने को से कीजडने के ईNISके घू है Creed